नमस्कार दोस्तों, BYJU'S Exam Prep IAS Hindi में आप सभी का स्वागत है। आज हम आपके सामने द बिग न्यूज के 16 दिसंबर के सत्र को प्रस्तुत कर रहे हैं। 16 दिसंबर का दिन महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि यह बांग्लादेश की मुक्ति का दिवस है, यानी Bangladesh Liberation War में बांग्लादेश की आज़ादी को लेकर जो युद्ध था उसमें भारतीय सेनाओं की जीत हुई और पाकिस्तानी सेना ने आत्मसमर्पण किया। इस दिवस के महत्व को देखते हुए आज हम बांग्लादेश की आज़ादी का जो युद्ध है, लिबरेशन वॉर है, उसके संदर्भ में चर्चा करेंगे। आज के द बिग न्यूज को प्रारंभ करने से पहले आप सभी अभ्यर्थियों के लिए महत्वपूर्ण सूचना है कि जब भी हम सिविल सेवा परीक्षा की तैयारी की बात करते हैं, आपकी प्रारंभिक परीक्षा की जो तैयारी है उसका जो परीक्षण है वो एक मॉक टेस्ट के माध्यम से आसानी से हो सकता है। और इसी आवश्यकता को पहचानते हुए BYJU'S Exam Prep IAS के द्वारा 36 टेस्ट की एक मॉक टेस्ट श्रृंखला संचालित की जा रही है। यह श्रृंखला 6 नवंबर 2022 से संचालित हो चुकी है और अभी भी आपके पास समय है, आप इसमें भाग ले सकते हैं। इसमें कुल 36 टेस्ट हैं जिसमें 19 सेक्शनल टेस्ट हैं, यानी अलग-अलग सामान्य अध्ययन के विषय, 9 फुल लेंथ टेस्ट होंगे जिसमें पूरा सामान्य अध्ययन के अलग-अलग जो विषय हैं वो शामिल होंगे और 8 यहाँ पर हम सी सेट के फुल लेंथ टेस्ट लेंगे। आगामी 18 दिसंबर को यानी रविवार को हमारा मॉक टेस्ट का अगला भाग होने वाला है, जहां पर भारतीय अर्थव्यवस्था का मॉक टेस्ट लिया जाएगा। तो आप इसमें भाग लेने के लिए BYJU'S एग्जाम प्रेप ऐप के माध्यम से अपना रजिस्ट्रेशन करें और इस टेस्ट में भाग लें, क्योंकि मॉक टेस्ट के माध्यम से आपकी तैयारी किस स्थिति में है, क्या कमियां रह गई हैं, उनको दूर करने का प्रयास आप यहां पर कर पाते हैं। और अगर आपने अपनी कमी पहचान ली तो उसमें सुधार करना आसान हो जाता है। तो इस प्रक्रिया के लिए आप BYJU'S एग्जाम प्रेप IAS की मॉक टेस्ट श्रृंखला में अगर आपने अभी तक भाग लेना प्रारंभ नहीं किया है तो आज ही इसमें भाग लें। इस टेस्ट को आप हिंदी अंग्रेजी दोनों में दे सकते हैं और साथ-साथ ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों मोड में दे सकते हैं। और यहाँ पर टेस्ट के बाद आप देखें कि जो विषय विशेषज्ञ हैं उनके माध्यम से इस टेस्ट की पूरी चर्चा भी की जाती है। जब भी हम 1971 के Bangladesh Liberation War की बात करते हैं तो यह तस्वीर हमारे सामने सबसे पहले आती है। यहाँ पर अगर हम देखें तो भारतीय सेना के जो general officer commanding in chief थे बांग्लादेश फोर्सेस के उस समय, जहां पर युद्ध प्रमुख रूप से बांग्लादेश की आज़ादी का लड़ा जा रहा था, लेफ्टिनेंट जनरल जगजीत सिंह अरोड़ा। और दूसरी तरफ अगर हम देखें तो पाकिस्तानी सेना के एक तरह से कमांडर हैं आमिर अब्दुल्ला खान नियाजी। लेफ्टिनेंट जनरल नियाजी के द्वारा और साथ साथ लेफ्टिनेंट जनरल जगजीत सिंह अरोड़ा के द्वारा जो हस्ताक्षर किए जा रहे हैं वो पाकिस्तानी सेना के द्वारा भारतीय सेना के सामने आत्मसमर्पण की जो स्थितियां हैं 16 दिसंबर 1971 की, उसके संदर्भ में है। यहाँ पर आप ध्यान रखें, इस तस्वीर के माध्यम से ही आप 1971 में जो बांग्लादेश की आज़ादी का युद्ध है उसके असली जो परिणाम है उनका अनुमान लगा सकते हैं। ये दस्तावेज पत्र है जिस पर पाकिस्तान ने समर्पण के समय हस्ताक्षर किए थे और 90,000 से ज्यादा पाकिस्तानी जो सेना है उसने भारतीय सेना के सामने आत्मसमर्पण किया।
जब हम बांग्लादेश की एक तरह से आज़ादी की बात करते हैं तो बांग्लादेश का जो उदय है वो अगर हम देखें तो 1905 का जो बंगाल का विभाजन ब्रिटिश काल में हुआ था वहीं पर इसके कह सकते हैं कि बीज पड़ चुके थे। बंगाल की अगर हम बात करें तो उस समय ब्रिटिश शासन को सबसे ज्यादा टक्कर यहीं से मिल रही थी और बंगाल की इस एकता को तोड़ने के लिए अगर हम लॉर्ड कर्जन की बात करें तो 19 जुलाई 1905 को उन्होंने धर्म के आधार पर अगर हम प्रमुख रूप से देखें पूर्वी बंगाल और पश्चिमी बंगाल का एक विभाजन किया। पूर्वी बंगाल के क्षेत्र में अगर हम देखें तो मुस्लिम आबादी एक तरह से बहुसंख्यक थी, जबकि अगर हम पश्चिमी बंगाल का भाग देखें तो हिंदू यहाँ पर एक तरह से बहुसंख्यक थे। यह धार्मिक रूप में विभाजन 1905 में एक तरह से हुआ, अंतिम रूप में 16 अक्टूबर 1905 को किया गया। आगे चलकर इसका बड़ा विरोध हुआ बंग भंग आंदोलन से और ये वापस लिया गया। लेकिन आप कह सकते हैं कि भविष्य के बांग्लादेश के लिए जो आधार है वो यहीं से रखा गया। 1947 में देश का विभाजन हुआ और ये विभाजन भी धार्मिक आधार पर था। भारत के साथ साथ आप देखें पाकिस्तान का निर्माण हुआ और पाकिस्तान के साथ आप देखें 1947 में जो बांग्लादेश था वो एक तरह से पूरी पाकिस्तान के नाम से जाना जाता था। भारत के साथ साथ अगर हम देखें तो पश्चिमी और पूर्वी पाकिस्तान के रूप में पाकिस्तान भी देश अस्तित्व में आया 1947 में। अगर हम बांग्लादेश की आज़ादी के आंदोलन को देखें तो इसको सबसे ज्यादा मजबूत रूप में आगे बढ़ाने का काम वहां पर एक प्रमुख जो दल है अवामी लीग, उसके जो नेता हैं शेख मुजीबुर रहमान, उनके द्वारा एक तरह से किया गया। और इसके कुछ बड़े कारण थे। जैसे अगर हम राजनीतिक भेदभाव की बात करें तो उन्नीस सौ बासठ के समय जो चुनाव हुए उसमें प्रमुख रूप से आप देखें कि जो भी पूरी पाकिस्तान के राजनीतिक दल थे उनको भाग लेने नहीं दिया गया। वहां के जो नेता थे उनकी विचारधारा को आगे प्रचार करने से रोका गया। 1970 में अगर हम देखें तो याह्या खान की तरफ से पाकिस्तान में जो आम चुनाव हुए उसमें अगर हम पूरी पाकिस्तान में देखें तो अवामी लीग के द्वारा प्रमुख रूप से बढ़त प्राप्त की गई। लेकिन शासक जो पाकिस्तान के थे जनरल याह्या खान, उन्होंने एक तरह से इसको बड़े पैमाने पर स्वीकार नहीं किया। उन्होंने ये कहा था कि 3 मार्च 1971 को ढाका में नेशनल असेंबली की एक बैठक होगी, लेकिन इसको रद्द कर दिया गया। और इसी के बाद अगर हम देखें तो मार्च 1971 में ही बांग्लादेश में एक तरह से आप कह सकते हैं लोगों का विरोध तेजी से बढ़ा। तो ये राजनीतिक भेदभाव की स्थितियां थी कि बांग्लादेश यानी जो पूरी पाकिस्तान था उसके शासन में पश्चिमी पाकिस्तान के लोगों का दबदबा था, पूरी पाकिस्तान के लोगों को उतना महत्व नहीं दिया जा रहा था। आर्थिक शोषण भी अगर हम देखें तो पूरी पाकिस्तान का बहुत अधिक था। पूरे बजट का 75% भाग केवल पश्चिमी पाकिस्तान को देता था पाकिस्तान, जबकि पूरी पाकिस्तान, पूरे पाकिस्तान में जितना भी एक तरह से राजस्व होता था उसका बासठ प्रतिशत देता था। यह भी एक कारण था। अगर हम सामाजिक शोषण की बात करें तो भाषा को लेकर एक बड़ा यहाँ पर विवाद था। अगर हम पूरी पाकिस्तान की बात करें तो बंगाली वहां पर एक प्रमुख भाषा थी और भाषा और संस्कृति को लेकर लोग बंगाली को एक तरह स्वीकार करते थे, लेकिन पश्चिमी पाकिस्तान की तरफ से वहां पर उर्दू को एक तरह से आगे बढ़ाने का प्रयास किया गया। इसके संदर्भ में 21 फरवरी उन्नीस को एक बड़ा विरोध प्रदर्शन हुआ, जिस पर पाकिस्तानी सेना की तरफ से फायरिंग की गई और इसमें आप देखें पांच लोग मारे गए। इसी दिन को बांग्लादेश में भाषा शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है और भाषा को लेकर इन पांच लोगों की जो शहीदी थी उन्नीस सौ बावन की, इसी को पहचान देते हुए उन्नीस सौ निन्यानवे में यूनेस्को ने 21 फरवरी को अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस के रूप में घोषित किया। और अंतिम रूप में 7 मई उन्नीस सौ चौवन को बंगाली को अगर हम देखें तो पूरे पाकिस्तान में आधिकारिक भाषा बना दिया गया। तो सामाजिक शोषण की स्थितियां भी दिखती थी। जैसा हमने चर्चा किया कि बांग्लादेश में राष्ट्रवाद की स्थितियों को बढ़ाने के लिए प्रमुख रूप से शेख मुजीबुर रहमान को उत्तरदायी माना जाता है और उनका दल अवामी लीग। उन्नीस सौ अड़सठ में उन पर आरोप लगे कि भारत के साथ मिलकर वो एक तरह से अस्थिरता लाने का प्रयास कर रहे हैं और इसे अगरतला षड्यंत्र केस कहा गया। इसमें उनको गिरफ्तार भी किया गया। आगे की स्थितियों में आप देखें तो उन्नीस सौ इकहत्तर का जो समय है वो खास तौर से पच्चीस मार्च उन्नीस सौ इकहत्तर सबसे कह सकते हैं कि एक टर्निंग पॉइंट माना जाता है, क्योंकि इसी दिन अगर हम देखें तो पाकिस्तानी सेना की तरफ से अगर हम शासक जनरल याह्या खान की बात करें तो ऑपरेशन सर्च लाइट चलाया गया। लाखों की संख्या में माना जाता है कि ढूंढ ढूंढ कर जो भी पूरी पाकिस्तान में लोग थे उनकी हत्या की गई। खास तौर से जो विश्वविद्यालय में लोग थे या कह सकते हैं जो बुद्धिजीवी वर्ग था या जो भी एक तरह से लोग पाकिस्तान के शासन का विरोध कर रहे थे। और आप देखें बंगाली राष्ट्रवाद को एक तरह से समाप्त करने का प्रयास था। पच्चीस मार्च उन्नीस सौ इकहत्तर को यह जो प्रयास किया गया, इसी समय शेख मुजीबुर रहमान ने बांग्लादेश की आजादी की घोषणा भी करी। लेकिन अगर आप देखें तो अंतिम रूप में यह घोषणा छब्बीस मार्च को होती है। इसीलिए बांग्लादेश में जब हम आजादी का दिन देखते हैं तो वह छब्बीस मार्च को माना जाता है, क्योंकि छब्बीस मार्च उन्नीस सौ इकहत्तर को ही हम बांग्लादेश की आजादी की घोषणा को सही रूप में मानते हैं। तो ये प्रक्रियाएं प्रमुख रूप से पच्चीस मार्च उन्नीस सौ इकहत्तर के बाद पाकिस्तानी सेना के द्वारा जो अत्याचार शुरू हुए, खासतौर से अगर हम देखें तो महिलाओं के साथ में जो यौन शोषण की स्थितियां बनी, उसने बड़े पैमाने पर कह सकते हैं लोगों का जो विरोध है वो पाकिस्तानी सेना के खिलाफ बनाया। इसी प्रक्रिया में अप्रैल उन्नीस सौ इकहत्तर के बाद अगर हम देखें तो महिलाएं, बच्चे और बड़ी संख्या में अन्य जो लोग हैं वो बांग्लादेश की सीमा पार करके भारत के जो सीमावर्ती राज्य हैं जैसे पश्चिम बंगाल है या अगर हम त्रिपुरा की बात करें, उन राज्यों में एक तरह से पहुंचे। ये स्थितियां भारत के लिए थोड़ी सी विषम हो रही थी क्योंकि लाखों की संख्या में शरणार्थी भारत में पहुंच रहे थे और भारत उनका एक तरह से रखरखाव करने के लिए पूरा प्रयास कर रहा था। यहाँ पर अगर हम देखें तो मुक्ति संग्राम को एक तरह से प्रारंभ करने के लिए बंगाल में जो राष्ट्रवादी हैं उन्होंने मुक्त वाहिनी का एक तरह से निर्माण किया। ये जो सशस्त्र बल मुक्ति वाहिनी के नाम से था, इसमें बंगाली सैन्य अधिकारी और जो राष्ट्रवादी हैं उनको शामिल किया गया। उन्होंने पूरे पूर्वी पाकिस्तान को ग्यारह क्षेत्रों में बांटकर गुरिल्ला कार्रवाई शुरू करी और इसी मुक्त वाहिनी को अगर हम देखें तो भारत के द्वारा प्रशिक्षण और सैन्य रूप में मदद देकर बांग्लादेश का जो आज़ादी का आंदोलन है उसमें प्रमुख रूप से भूमिका निभाई गई। भारत के द्वारा सैन्य सहायता के रूप में अगर हम देखें तो 3 दिसंबर 1971 को जब पाकिस्तान के द्वारा भारतीय क्षेत्रों पर हमला किया गया तो हमने सैन्य रूप में प्रमुख रूप से इस युद्ध में अपनी भूमिका बढ़ा दी। तो 3 दिसंबर 1971 को हमने बांग्लादेश की आज़ादी में मुक्त वाहिनी के रूप में जो मदद थी हमने पूर्ण सैन्य सहायता के रूप में आगे बढ़ा दी। कारण पाकिस्तान के द्वारा किया गया ये हमला। अगर हम 1971 की बात करें तो यह वो समय है जब एक तरह से शीत युद्ध या कोल्ड वॉर विश्व में चल रहा था, जहां पर एक तरफ यूएसए और दूसरी तरफ यूएसएसआर। तो यूएसए के द्वारा एक तरह से पाकिस्तान की मदद की जा रही थी, चीन भी पाकिस्तान की मदद कर रहा था। तो हमने एक तरह से यूएसएसआर के साथ देखें तो अगस्त 1971 में एक समझौता किया, भारत सोवियत मित्रता और सहयोग संधि, यानी अगर भारत पर हमला होगा तो ये सोवियत संघ पर भी माना जाएगा। और ये एक मजबूत कड़ी थी कि भारत बांग्लादेश के आज़ादी के युद्ध में तेजी से आगे बढ़ा। तात्कालिक प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी की तरफ से शांतिपूर्ण समझौते के लिए प्रयास किए जा रहे थे, लेकिन याह्या खान इसके लिए तैयार नहीं थे, क्योंकि प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी की शर्त यह थी कि शेख मुजीबुर रहमान जो पश्चिमी पाकिस्तान में कैद थे उनको बिना शर्त रिहा किया जाए और बांग्लादेश के साथ में जो स्थितियां उसके लिए बातचीत आगे बढ़ाई जाए। लेकिन पाकिस्तान इसके लिए तैयार नहीं था और इसीलिए आप देखें तो युद्ध की स्थितियां बन रही थी। और इसी कड़ी में अगस्त 1971 में हमने सोवियत संघ के साथ यह समझौता किया। अन्य पश्चिमी देशों में अगर हम देखें तो भारत उतना समर्थन प्राप्त नहीं कर रहा था, क्योंकि ज्यादातर एक तरह से इसका विरोध कर रहे थे। कारण अमेरिका के द्वारा पाकिस्तान का जो समर्थन किया जा रहा था। अगर हम 3 दिसंबर 1971 की बात करें, जहां से युद्ध शुरू हो गया, उसके बाद अमेरिका ने एक तरह से इसका विरोध किया, क्योंकि उनको लग रहा था कि उनका जो वैश्विक महत्व है वो इंदिरा गांधी की तरफ से कम करने का प्रयास हो रहा है। 10 दिसंबर 1971 को अगर हम देखें तो अमेरिका के द्वारा अपनी जो सेवेंथ फ्लीट है वो हिंद महासागर में भेजी गई। इसमें अगर हम देखें तो यूएसएस एंटरप्राइज भी शामिल था, जो एयरक्राफ्ट कैरियर है, परमाणु हथियारों से संपन्न। लेकिन इसी स्थिति को तात्कालिक प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने अनुमान लगाया था, इसीलिए अगस्त 1971 में सोवियत संघ के साथ ये जो संधि है वो की गई थी। इसी संधि का प्रमुख रूप से परिणाम था कि जब अमेरिका ने अपनी एक तरह से नौसेना को आगे बढ़ाया तो 13 दिसंबर 1971 को सोवियत संघ के द्वारा ऑपरेशन बैटल ग्रुप यानी जो उसकी पैसिफिक फ्लीट थी उसको व्लादिवोस्टोक से रवाना किया गया और माना जाता है कि उसके बाद अमेरिका एक तरह से पीछे हट गया। तो ये जो कदम था ये इंदिरा गांधी का एक मास्टर स्ट्रोक था, जिसके माध्यम से जो 13 दिन का युद्ध हुआ बांग्लादेश की आज़ादी का 3 दिसंबर से 16 दिसंबर के बीच में, उसमें किसी भी बड़ी सैन्य शक्ति का हस्तक्षेप नहीं हुआ। यहां पर एक तरह से हम देखें जब भी हम बांग्लादेश की आज़ादी के युद्ध की बात करते हैं और फील्ड मार्शल मानेकशॉ का नाम न लिया जाए ऐसा नहीं होगा, क्योंकि उस समय 1971 के युद्ध में भारतीय सेना का नेतृत्व फील्ड मार्शल मानेकशॉ के द्वारा ही किया जा रहा था और उन्हीं के कह सकते हैं कि शानदार नेतृत्व के कारण ही केवल 13 दिनों में पाकिस्तानी सेना का 90,000 से ज्यादा का जो जत्था था उसने भारतीय सेना के सामने आत्मसमर्पण किया। और इस आत्मसमर्पण के साथ ही 16 दिसंबर 1971 को बांग्लादेश एक नए देश के रूप में आजाद हुआ और बांग्लादेश की आजादी का युद्ध समाप्त हुआ। तात्कालिक राजनीतिक नेतृत्व और सैन्य नेतृत्व इसने मिलकर बांग्लादेश की आजादी के युद्ध को बहुत कम समय में सफलतापूर्वक पूरा करने में प्रमुख रूप से भूमिका निभाई। आज के द बिग न्यूज के सत्र को यहीं पर हम समाप्त करते हैं। द बिग न्यूज की हमारी इस पहल को आप बहुत अधिक पसंद कर रहे हैं, अधिक से अधिक संख्या में लाइक करें, शेयर करें और अभी तक अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो हमारे यूट्यूब चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें। आने वाले दिनों में द बिग न्यूज के नए सत्र में आपसे पुनः मुलाकात होगी। धन्यवाद।